हाँ वाई नमस्काश अभी को तो कैसे हैं आप सभी लोग I hope आप सभी बहुत ही अच्छे हैंगे मेरे दोस्त खेर आज की अपडेट सबसे बड़ी अपडेट होने वाली है ठीक है कौन से वेकेंशी को लेकर होने वाली है जो सभी RS मेंस के एस्पेरेंट है उन सभी के लिए आजगी सबसे बड़ी अपडेट होने वाली है तो अपडेट क्या होने वाले मेरे दोस्त अभी अभी की देखो news आईए news आपको मैं बता दू कि जो RS मेंस के exam है कोन सी RS मेंस की जो exam है क्या वो postponed हो चुकी है अभी देखो meeting होई है मीटिंग के जश्ट बाद में ये भी न्यूज निकल गया आई है कि जो आरेसमेंस के एक्जाम है उसको क्या कर दिया गया है पोस्पोंड करने पर सहमती बनी है भाई एक्जाम में जितने भी एस्प्रेंट तैरी करने वाले थे उन सभी के लिए बड़ी कवर यही है कि थोड़ा समय और दिया जाए जो शातर किसमे थे एलेक्शन में बीजी थे उनको लेकर के पर्दसन था बहुत दिनों से जैपूर में राजदानी में पर्दसन कर रहे थे एस्प्रेंट तो उनकी आखिर में सरकार ने केबिनेट ने आज समीने सहमत ही जताई है कि एक्जाम्स को क्या करते जाए इसको पोस्पॉंड किया जाए कहीं ने कहीं ये बात ठीक भी है क्योंकि देखो जो एस्प्रेंट डूटी में है वो एलेक्शन में उनकी डूटी लगी थी तो खेर आज की डेट यही होने वाले है मेरे दोस्त कि जो आरेस मोग के फरीकसा है वो आगे बढ़ी है अब खहें ने कहीं जो नहीं बढ़ती आने वाली है क्या नहीं बढ़ती पोस्पॉंड होगी या जो नहीं बढ़ती आने वाली है क्या वो देरी होगी उसमें तो हो सकता है कि उसमें देरी हो सकती है क्योंकि देगो जुलाई तक यह आप देख सकते हो जुलाई तक जो बढ़ती है यह जुलाई हो गई जून जुलाई मैई जो वेकेंसी पहले से declared की गई है कि यह vacancy इनकी exam तरह समय पे है तो इनकी तरह समय पे हो सकती है होने की पूरी संभाव नहीं की होगी ठीक है तो अब जून जुलाई जुलाई last में हो सकती है men's के exam या फिर अगस्त में संभाव में आज के news paper में यह दे सकते हो ठीक है मिर भाई यह चीज़ें आज की update है ओ जैसा कि आप सभी men's की पर प्रप्रशन करते हो तो ऐसा handwriting notes बगेर आपको टेलेग्राम पर ही available हो जाएंगे तो टेलेग्राम की link आपको काई मिलेगी डिसुसन मिल जाएगी R.A.S. गुर्डक Academy के नाम से है तो आप उसको join गर लीजिए मिर भाई ताकि आपको उसमे R.A.S. men's से समधित या R.A.S. से समधित जो भी update होगी नई vacancy को लेकर के तो वो उस चैनल पर आपको टेलेग्राम पर मिल जाए करेगी ठीक है जिनके पास वोर्डस अप चैनल है है तब तक नई बरती की संभावना 0% अब है रवाई है क्योंकि देखो इस साल में मेंस होगी फिर इंट्री होगा तो इसमान के चलो ये साल तो पूरी खफ़त में चली गई फिर नई साल पचीस में ही नई बरती आने की संभावना बन रही है क्योंकि अगर जनवरी में हो जाती में चक्जाम तो अच्छा था जल्दी एक्जाम होती वैसे भी अच्छा था जल्दी वेकेंसी निकलती और एस्प्रेंट को इसमें मोका मिलता तो खहिए नहाई उसमें भी देरी होने की पूरी संभावना है तो ब